टोटल दो स्टोरीज हैं और आपसे दो बातें कर रही हैं। पहली, अगर मैं आपसे पूछूं कि आप क्या फुटबॉल खेलते हैं, कहेंगे बिल्कुल खेलते हैं। कौन सी टीम पसंद है कमेंट सेक्शन बताइएगा। लेकिन जनरली अगर मैं देखूं इंडियंस को ब्राजील की टीम क्यों पसंद आती है, इसके पीछे का फैक्ट्स मैं आपको बताऊंगा। साथ ही Ravish kumar का पोस्ट, Shraddha को सलामी दे रहे हैं murder case में, आफ्ताब को बचाया, इस तरह की social media पे पोस्ट वायरल हो रही है। हैशटैग godimedia। बहुत सारी बातें इस वीडियो में करूंगा। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और लाइक करना पड़ेगा। देखिए, Delhi में हुए Shraddha हत्याकांड के बाद social media पर एक पोस्ट का जो screenshot है वो ज्यादा वायरल हो रहा है, हलचल मचाया हुआ है व्हाट्सएप पर तो कम से कम। ये screenshot है, इसमें profile पिक्चर में NDTV के पत्रकार Ravish kumar की फोटो लगी है, साथ में यूजर जो नेम है वो भी आप देख सकते हैं। यूजर ने भी Ravish kumar को के बारे में लिखा है। इसमें Shraddha का मजाक बनाते हुए लिखा है कि हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ाने की कोशिश करने वाली Shraddha को सलाम। अब ये पोस्ट आप देखिए और आंखें फाड़ फाड़ के देखिए, क्या आप इसको आ, कह सकते हैं कि फेक हो सकता है एक तरह, तरह से? नहीं कह पाएंगे। हिंदू मुस्लिम एकता को बढ़ाने की कोशिश करने वाली Shraddha को सलाम। आपने हमेशा मुश्किल मोर्चा चुनाव किया है, मोर्चे पे शहीद हुई हैं। हजार लानतें भेजता हूं स्टील अथॉरिटी इंडिया पे, जिसने वो चाकू के लिए स्टील बनाया, और एलजी पे जिसने फ्रिज बनाया और एक बहादुर लड़की की जान गई। Ravish kumar ने ऐसा लिखा है। ये सारी बातें social media पे पटी पड़ी है, लोगों ने इस पे यकीन भी कर लिया है। रियलिटी क्या है? Ravish kumar के वेरीफाइड पेज पर अगर आप जाकर के देखेंगे, चेक करेंगे, मात्र दो सेकंड लगते हैं, ऐसी पोस्ट आपको नहीं मिलेगी। इस पर लास्ट पोस्ट 16 नवंबर को है उनकी। इसमें वे अमेरिका की वॉल स्ट्रीट पे घूमते दिखाई दे रहे हैं, उन-, उनके ट्विटर अकाउंट पर हमें ऐसी कोई पोस्ट नहीं मिली है। अगर जो लास्ट पोस्ट हमें जो मिल रही है, तीन चार आप देख लीजिए, screenshot ये रहे, ये फेक थी। एक और बात, shraddha murder case में मैं मीडिया की कवरेज देख के हैरान हूं। देश के न्यूज चैनल के बीच में ना इंसाफ दिलाने की होड़ लगी हुई है। बड़े-बड़े दावे किए जा रहे हैं, कैमरा मेहरौली के जंगलों में दौड़ रहे हैं और पुलिस थाने पर डेरा डाले हुए हैं। जहां कहीं हत्यारे Shraddha से सुई की नोक बराबर भी कनेक्शन मिल जाए, दोस्त मिल जाए, पीछे पड़ जाते हैं। वहां कोई ना कोई रिपोर्टर आपको ड्यूटी पे दिखाई दे जाएगा। दिन रात की परवाह नहीं है, बस ट्वेंटी फोर इंटू सेवन उस मोड में रहते हैं। मगर टीवी स्क्रीन पर दिख रहे शब्द अगर आप देखेंगे उसके पैमाने पर नहीं उतरते हैं साहब। जितनी भी शायद ये वारदात हुई है तो क्या लिखते हैं, शव के 35 टुकड़े, बॉडी के पार्ट्स पर ब्लीच लगाया, शव के ऐसे टुकड़े किए, वैसे टुकड़े किए, यहां फेंक दिए, वहां फेंक दिए, जंगलों में उन्हें यहां फेंका, वहां फेंका, शव काटने के बाद धोया, सिर को फ्रिज में रखा, सिर को जलाने की कोशिश भी की। ये सारी हेडलाइंस बननी है साहब, पता नहीं क्या क्या बन रहा है। ऊपर की कुछ पंक्तियों में शब्द बड़े ही विभत्स टाइप हैं। पूरे पूरे दिन हत्याकांड की कहानियां अनवरत जारी हैं। Shraddha के नाम पर एक अलग तरह का गिरोह, मतलब एक गिद्धबाजी चल रही है, गिद्ध भोज बना हुआ है।
किसी भी राजनेता ने शायद अब तक एक साइको की करतूत को इस वीभत्स चित्र, चित्रण पर सवाल नहीं उठाया। बतौर जनप्रतिनिधि यह सलाह नहीं दी कि संवेदनाओं पर अपने देश में अवसाद में डालने वाली रिपोर्टिंग ना हो तो कितना बेहतर होगा। अजीब बात है ना, लेकिन किसी राजनेता ने भी बात नहीं उठाई। उसे साइको भी कह रहे हैं और उसकी मनोहर कहानियां भी दिखा रहे हैं। क्यों भाई, अजीब नहीं है? आफ्ताब को आप, आफ्ताब ने जो किया उसको तो उस पर कोई गिला शिकवा ही नहीं, बड़े आराम से मतलब सबूत मिटाता रहा, खाता पीता रहा, चैन की नींद सोता रहा, फिल्में देखता रहा, रूटीन का काम करता रहा। पकड़े जाने पर उसके चेहरे पर कोई भी शिकन नहीं और पुलिस के जवाब बड़े ही इत्मीनान से दे रहा है। मगर उसकी करतूत की कहानियां सुन सुनाकर यकीनन तमाम संवेदनशील लोगों के चेहरे पर शिकन भी है और दिल में सदमा भी है। मतलब सरकार को भी देखना चाहिए ना, सिस्टम को देखना चाहिए कि कोई शक्तिशाली व्यक्ति मतलब संज्ञान ले। अगर आप ऐसा करेंगे तो पत्रकारिता की स्वतंत्रता का कोई हनन नहीं होगा साहब, ये सिंपल सी बात है। दिन भर यही हेडलाइन चलती है, दिमाग खराब करती है। अच्छा, मोरबी पुल के बारे में आपने लास्ट बार कब सुना था? कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। अब बात कर देते हैं FIFA World Cup की। देखिए, एक अरसे से भारतीय फुटबॉल प्रेमी ब्राजील की टीम को चीयर करते रहे, उनको सपोर्ट करते रहे। उनमें से शायद आप भी हो सकते हैं, अगर है तो कमेंट सेक्शन बताइएगा, देखूंगा मैं भी। उन्हें ब्राजील की कलात्मक शैली फुटबॉल काफी पसंद आती है। लैटिन अमेरिका देश ब्राजील भारत से हजारों किलोमीटर दूर है। भारतीय पसंद करते हैं, करते रहते हैं। पेलो, रोमेरियो से लेकर रोनाल्डो, तमाम बड़े बड़े दिग्गज खिलाड़ियों को पसंद करते हैं। ब्राजील की टीम में गैरसन है, जॉर्सिन्हो है, रिवोलिनो है, मतलब तमाम ऐसे प्लेयर हैं जिनके नाम लेना मुझे भी बड़ा कठिन पड़ रहा है, लेकिन सबको पसंद करते हैं। अब भारत ब्राजील के फुटबॉल से काफी अपने आप को कनेक्टेड फील करता है। इसकी वजह एक ये भी हो सकती है कल्चरल। देखो, ब्राजील से जोड़ने के लिए एक कल्चरल बात यह है कि ब्राजील वासी भारतीय मूल के कंधों पर पुट्ठी वाले और गले में झालर वाली और लंबी सींगों वाली भारतीय गायों को पालने और उनके दूध, दही, मक्खन, घी की सेवा आ, सेवन करना और दोगली किस्म की गायों की वनस्पति कहीं ज्यादा पसंद करते हैं। तो वो कुछ कनेक्टिविटी फील कर पाता है भारतीय उस ब्राजील से। तो ब्राजील में भारतीय गायों को ब्राह्मण भी कहा जाता है। तो कुछ एक ये वजह भी बन जाती है सपोर्ट करने की। आपको पता है एक दौर था जब भारत फुटबॉल में एक महान शक्ति था। नाइनटीन फिफ्टी में भारत ने ब्राजील में खेले गए FIFA World Cup के लिए क्वालिफाई भी किया था, लेकिन आपको पता है वहां पर भारत को नहीं खेलने दिया गया था। भारत से कहा गया था कि देखिए आपके पास खेलने के लिए ना वो जूते नहीं है। कारण ये बताया गया कि फीफा फीफा जो कप है ना उसमें खेलने के लिए फुटबॉल के एक विशेष तरह के जूते की आवश्यकता पड़ती है, बूट की आवश्यकता पड़ती है जो आपने नहीं पहने हैं। जबकि आपको पता है कि उस दौर में भारतीय खिलाड़ियों को उस वक्त नंगे पांव खेलने की आदत होती थी।
और उनके पास कायदे के बूट भी नहीं थे। लेकिन तब से तब से और अब तक का वक्त अगर आप देखेंगे तो बहुत बदल चुका है भारत। अब भारत विश्व की आर्थिक महाशक्ति भी बन चुका है। तो ये तो आपको पता है पास्ट। और ब्राजील को सपोर्ट करने के लिए उनके कुछ खिलाड़ी भी, उनके खेलने के तरीके भी है, इसकी बात मैं नहीं करूंगा। भारत ने 1962 के जकार्ता एशिया खेलों में फुटबॉल का गोल्ड मेडल भी जीता था। उसके बाद भारत को फुटबॉल का ब्राजील तक कहा जाने लगा था। समझ रहे हैं? कई राज्यों में फुटबॉल को क्रिकेट से भी ज्यादा पसंद किया जाता है। इसमें आप कह सकते हैं वेस्ट बंगाल है, केरला है, देन आपका गोवा है और मणिपुर शामिल है। यहां पर प्रमुखता से फुटबॉल खेला जाता है। कुछ फैक्ट्स मैं आपको बताता हूं। देखो भैया, भाई ये बताओ कि यार क्रिकेट में जीतते हैं तो कुछ करोड़ मिल जाते हैं, फुटबॉल में जीतने में कितना पैसा मिलता है? देखिए, क्रिकेट और फुटबॉल वर्ल्ड कप जीतने वाले दोनों टीमों की कितनी राशि मिलती है, ये जो आपके अंदर क्यूरियोसिटी है उसको मैं शांत करता हूं। आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 2022 जीतने वाले टीम को कितने रुपए मिले थे? 13 करोड़ रुपए। अब सुन लो फीफा वर्ल्ड कप की कहानी। फीफा वर्ल्ड कप 2022 जीतने वाले टीम को करीब मिलेंगे 342 करोड़ रुपीस। आईपीएल 2022 सीजन जीतने वाली टीमों को करीब तकरीबन 20 करोड़ रुपए मिले थे। फीफा वर्ल्ड कप में बटेगी तकरीबन तीन हजार पांच सौ पिचासी करोड़ रुपए का प्राइस मनी। यह अंतर है। और भारत के अंदर काफी ज्यादा लोग जो हैं वो क्रिकेट देखते हैं, तो शायद मुझे लगता है कि मुझे लगता है कि भारत में फुटबॉल के भी फैन कुछ कम नहीं होंगे। आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए किस किस को फुटबॉल देखना पसंद है, किस किस को फुटबॉल और क्रिकेट दोनों खेलना पसंद है, देखना पसंद है। कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो को तीन व्हाट्सएप ग्रुप पर शेयर कीजिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम, स्टे अपडेटेड, स्टे एजुकेटेड, सत्यमेव जयते। नमस्कार। संडे लाइव 9 बजे याद रखिएगा, मिलता हूं मैं आपको लाइव। नमस्कार।